Hey welcome back in my new video. दोस्तों मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक digital marketing expert, founder of Vox Media Solutions dot com. And आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आप अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए फेसबुक का एक ad campaign step by step और सही तरीके से कैसे सेटअप कर सकते हैं और फेसबुक के ऊपर अपना एड कैंपेन सेटअप करके आप अपने बिजनेस को फेसबुक के थ्रू कैसे ग्रो कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज का ये वाला वीडियो मैं तीन स्टेप में कंप्लीट करने वाला हूं। पहले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि फेसबुक पे एड कैंपेन बनाने के लिए आप अपना एड अकाउंट कैसे सेटअप कर सकते हैं। दूसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि एड अकाउंट सेटअप करने के बाद आप अपना कैंपेन स्टेप बाय स्टेप और सही तरीके से कैसे बना सकते हैं। और तीसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि कैंपेन बनाने के बाद आप अपने कैंपेन के अंदर पेमेंट यानी कि बिलिंग कैसे ऐड कर सकते हैं और उसके बाद आप स्मूथली अपने कैंपेन को फास्ट तरीके से फेसबुक के ऊपर कैसे रन कर सकते हैं। तो यस दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट है, आप एक एंटरप्रेन्योर है, आप एक बिजनेसमैन है, आप अपने बिजनेस को फेसबुक के ऊपर ग्रो करना चाहते हैं, आपका कोई प्रोडक्ट है, सर्विसेज हैं, आप फेसबुक के ऊपर उसको प्रमोट करके उसकी सेल लाना चाहते हैं, लीड्स को जनरेट करना चाहते हैं और अपने बिजनेस को ग्रो करके आप रेवेन्यू यानी कि पैसा कमाना चाहते हैं, तो आज का ये वाला वीडियो facebook ads का एक कंप्लीट कोर्स आपके लिए होने वाला है। अगर आप इस वीडियो का अंत तक देख लोगे तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप आसानी से सीख पाओगे कि आप खुद फेसबुक का एड कैंपेन कैसे बना सकते हैं। शुरुआत करते हैं वीडियो की। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी हेल्प जरूर लेना चाहूंगा दोस्तों। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए, वीडियो आपको लगता है कि अच्छा है, चैनल आपके लिए काम का है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। चलिए अब शुरुआत करते हैं वीडियो की। देखिए दोस्तों, अगर आप अपना फेसबुक का एड कैंपेन बनाना चाहते हैं और अपने बिजनेस को आप प्रमोट करना चाहते हैं तो पहला स्टेप कौन सा रहेगा? पहला स्टेप है दोस्तों आपका फेसबुक का एड अकाउंट आपको सेटअप करना रहेगा। तो आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों, आपको जाना है यहाँ पे सबसे पहले और आपको टाइप करना है दोस्तों फेसबुक और सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने फेसबुक डॉट कॉम का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आ रहा है, तो सिंपली आपको करना क्या है, इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप वेबसाइट के ऊपर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने फेसबुक डॉट कॉम यानी कि फेसबुक का एक प्रोफाइल आपके सामने ओपन हो चुका है। अब देखिए दोस्तों, ये प्रोफाइल मैंने ऑलरेडी लॉग इन कर रखी थी इसलिए आपके सामने ओपन हो चुकी है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप फेसबुक के ऊपर कोई भी कैंपेन बनाना चाहते हो और अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए कैंपेन सेटअप करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहला रिक्वायरमेंट रहेगा आपके पास एक फेसबुक अकाउंट का होना जरूरी है और उस अकाउंट के ऊपर आपका बिजनेस पेज भी बना हुआ होना चाहिए, तभी आप अपने बिजनेस को प्रमोट यहां पे कर सकते हैं। आप अकाउंट पुराना है नया उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अकाउंट आपके पास होना जरूरी है। तो यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं मेरा अकाउंट, एक अकाउंट मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है। और अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो दोस्तों मैंने कुछ पेजेस भी यहाँ पे ऑलरेडी बना रखे हैं। मैं सी मोर पे क्लिक कर देता हूं और आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने कुछ पेजेस को ऑलरेडी बना रखा है। मैं पेज पे क्लिक करके आपको मेरे कुछ पेजेस दिखा देता हूं। यहां पे आप देख सकते हैं मैंने कुछ पेजेस ऑलरेडी बना रखे हैं।
तो आपको पेज भी रिक्वायरमेंट है और अकाउंट भी आपके पास रिक्वायरमेंट है, तभी आप एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं। अब देखिए पेज कैसे बनता है फेसबुक का सही तरीके से, उसके ऑलरेडी मैंने वीडियोस बना रखे हैं, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा पेज कैसे बनता है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं और प्रॉपर तरीके से सीख सकते हैं कि फेसबुक का पेज कैसे बनाया जाता है। आप उस वीडियो को देख के पेज जरूर बना लीजिएगा, ठीक है। अब आपके पास अकाउंट रेडी है, पेज रेडी है, तो अब आपको करना क्या पड़ेगा, नेक्स्ट स्टेप आपको अपना एड अकाउंट सेटअप करना पड़ेगा। अब देखिए एड अकाउंट कैसे सेटअप होता है, यहां पे आपको मेन्यू के ऊपर क्लिक करना है और जैसे मेन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे यहां पे आपको एड का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको एड के ऊपर क्लिक करना है और जैसे आप एड के ऊपर क्लिक करेंगे आपका जो फेसबुक एड अकाउंट है वो आपके सामने ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। तो फेसबुक एड अकाउंट 99% ऑलरेडी सेटअप होता है, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना होता है, बस सिंपली आपको एड के ऊपर क्लिक करना है। एड के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे यहां पे आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर आपके सामने आपका एड अकाउंट ओपन हो गया। मैं इसको एक बार यहां से क्लोज कर देता हूं। जैसे एड अकाउंट ओपन होगा यहां पे अब आप अपने कैंपेन्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो I hope देखिए पहला स्टेप आपको क्लियर हो गया होगा कि आपके पास क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए और उसके बाद आपको कहां क्लिक करना है और कैसे आपको एड अकाउंट के अंदर विजिट करना है। यहां तक देखिए आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज कमेंट में जाके हमें कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपको फेसबुक एडवर्टीजमेंट के बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए, आप इसको प्रॉपर तरीके से सीखना चाहते हैं, तो हमने इसका प्रॉपर एक कंप्लीट एडवांस कोर्स आपके लिए लॉन्च कर दिया है। हमारी वेबसाइट पे आप जा सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इस कोर्स का यूआरएल आपको मिल जाएगा। आप जा सकते हैं हमारे पेज पे और इसका प्रॉपर कंप्लीट 11 डेज का कोर्स आप परचेज कर सकते हैं और उसके बाद आप इसको प्रॉपर तरीके से, एडवांस तरीके से, कंप्लीट तरीके से सीख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसकी सर्विस लेना चाहते हैं, हमारी टीम के साथ काम करना चाहते हैं और अपने बिजनेस को आप ग्रो करना चाहते हैं, तो हमारे नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं और इसकी सर्विसेज भी आप हमारे साथ मिलके ले सकते हैं, अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो आपके पास दोनों ऑप्शन हैं, ठीक है। तो देखिए पहला स्टेप आपका कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। कौन सा कैंपेन्स आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए कैंपेन क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले तो यहां पे क्रिएट का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे दोस्तों आप क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहां पे देखिए आपके पास कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं। अब ऑब्जेक्टिव्स का मतलब क्या है, आपका बिजनेस क्या है और उसका आप गोल क्या चूज कर रहे हैं कि आप अपने बिजनेस की वेबसाइट पे ट्रैफिक लाना चाहते हैं, सेल लाना चाहते हैं या फिर एंगेजमेंट लाना चाहते हैं, पेज पे लाइक्स लाना चाहते हैं। इस प्रकार से कई सारे आपके गोल्स हो सकते हैं। तो यहां पे आपके पास पहला है अवेयरनेस। अब अवेयरनेस में देखिए ये आप सारे के सारे गोल्स को चूज कर सकते हैं, जैसे रीच हो गया, ब्रांड अवेयरनेस, वीडियो व्यूज और स्टोर लोकेशन अवेयरनेस। यहाँ पे ट्रैफिक वाला हो गया जिसमें लिंक्स क्लिक्स ला सकते हैं, लैंडिंग पेज व्यू ला सकते हैं, मैसेंजर और व्हाट्सएप पे लिंक्स क्लिक्स ला सकते हैं, कॉल्स वगैरह भी आप जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा एंगेजमेंट हो गया, इसमें ये सारे गोल्स हैं, लीड्स हो गया, ऐप प्रमोशन हो गया और सेल्स वाला हो गया।
ठीक है, तो आपके पास काफी सारे कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स हैं, सारे आपको सीखने हैं तो भैया कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हो। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, बहुत बड़ा अमाउंट नहीं पे करना पड़ेगा, लेकिन सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। वैसे अगर आप फ्री में सीखना चाह रहे हो तो आपके लिए वीडियो है, मैं आप इसको पूरा एंड तक देख सकते हो। अब देखिए दोस्तों, यहां पे आपको गोल चूज करना पड़ेगा, जो आपका बिजनेस है, जो आपको जनरेट करना है वो गोल आपको चूज करना पड़ेगा। अब देखिए गोल आप कैसे चूज कर सकते हैं। यहां पे गोल चूज करने के देखिए आपको मैं बता दूं, जैसे मान लीजिए कई सारे मेरे पास कमेंट आते हैं मेरे सब्सक्राइबर्स के या फिर मेरे आ, जो भी व्यूवर्स हैं उनके, कि सर हम लीड्स जनरेट करना चाह रहे हैं हमारे बिजनेस के लिए, तो आप प्रॉपर तरीके से लीड्स कैसे जनरेट कर सकते हैं, उसका कैंपेन कैसे बनता है वो मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे। ठीक है, जैसे मान लीजिए हम लीड्स पे क्लिक करते हैं और यहां पे हम नेक्स्ट बटन पे या कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहां पे आपके सामने तीन स्टेप ओपन हो चुके हैं। तीन स्टेप में हम अपना कैंपेन सेटअप करेंगे। पहला स्टेप है आपका कैंपेन नेम, तो इसमें आपको जिस भी प्रोडक्ट के लिए आप लीड्स जनरेट कर रहे हैं तो वो प्रोडक्ट का नाम आपको डालना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एबीसी हमारा कोई प्रोडक्ट है। उसके बाद यहाँ पे हम नीचे स्क्रॉल डाउन करें, स्पेशल एड कैटेगरी स्किप कर दीजिए, कुछ नहीं डालना आपको इसमें। कैंपेन डिटेल्स, तो कैंपेन डिटेल्स में एक्शन और लीड आपको रहने देना है क्योंकि हमारा ऑब्जेक्टिव है लीड्स को जनरेट करना। नेक्स्ट है यहाँ पे एबी टेस्ट, तो इसको आप ऑफ रखिए और यहाँ पे कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन दिखेगा, इसको ऑन करके आप यहाँ पे डेली बजट की जगह लाइफ टाइम बजट या डेली बजट जो आपको चूज करना है वैसे वो कर सकते हैं। मैं आपको बोलूंगा डेली बजट रखना है और जितना आपको स्पेंड करना, जैसे मिनिमम हम 200 से स्पेंड करेंगे तो 200 रुपीस आपने डाला। यहाँ पे बिडिंग आपको यहाँ पे रखनी है हाईएस्ट वॉल्यूम, ठीक है। बिडिंग में आपको हाईएस्ट वॉल्यूम इसीलिए रखनी है क्योंकि हमारा कैंपेन स्टार्टिंग में चल जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पे हाईएस्ट वॉल्यूम रखेंगे। उसके बाद हम चाहे तो बिड कैप लगा सकते हैं। उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, देखिए दूसरा स्टेप हमारे सामने खुल गया, इसको बोलते हैं आप एड ग्रुप्स। अब देखिए एड ग्रुप्स क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूं, सॉरी माफी चाहूंगा पसीना आ रहा है। तो एड ग्रुप्स होता है जैसे मान लीजिए टाटा की कंपनी, अब टाटा कंपनी के पास कई सारे ब्रांड्स हैं, कई सारी कार्स हैं, तो टाटा कंपनी अपना प्रोडक्ट यहाँ पे प्रमोट करना चाह रही है तो वो कैंपेन बनाएगी टाटा के नाम से, और जैसे कार्स के नाम से यहाँ पे अलग अलग एड ग्रुप्स बना सकते हैं, जैसे टाटा नेक्सॉन हो गया, हैरियर हो गया या फिर नैनो हो गया, अलग अलग यहाँ पे एड ग्रुप्स वो बना के मल्टीपल कार्स को एक ही कैंपेन से प्रमोट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से कैंपेन एक होता है और एड ग्रुप्स डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एड ग्रुप डाल सकते हो, जैसे मान लीजिए एबीसी कोई कंपनी हमारी, अब एबीसी वन आप यहाँ पे डाल दो, जैसे एक प्रोडक्ट का हम यहाँ पे प्रमोशन कर रहे हैं। उसके बाद देखिए नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको लीड्स जनरेट करनी है। तो देखिए यहाँ पे कन्वर्जन लोकेशंस में आपके पास लीड्स कहाँ से आपको जनरेट करनी है, यहाँ पे वेबसाइट पे करनी है, आपको इंस्टेंट फॉर्म से करना है, मैसेंजर पे करना है, इंस्टाग्राम, कॉल्स, ऐप्स, किस के थ्रू आपको लीड्स जनरेट करनी है वो आप चूज कर सकते हो। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे इंस्टेंट फॉर्म चूज करते हैं, उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे मान लीजिए आपके पास पेज होना चाहिए, तो पेज हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। एक मेरी कंपनी का ऑफिशियल पेज है तो मैं यहाँ पे इस पेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए अब आपको ऑडियंस का ऑप्शन दिखेगा। तो ऑडियंस में आपके पास अगर ऑडियंस ऑलरेडी आपने क्रिएट कर रखी है तो वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं, अदरवाइज नई ऑडियंस को भी आप बना सकते हैं। ऑडियंस क्या है? जिन लोगों को आप अपना ऐड दिखाना चाहते हैं, जिन लोगों को आप अपना प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं, उसी को ऑडियंस बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए आप ऑडियंस कैसे क्रिएट कर सकते हो, मैं आपको बहुत आसानी से बता देता हूं। सबसे पहले लोकेशंस का मतलब है कि आप किस लोकेशन में अपने कस्टमर्स को टारगेट करना चाह रहे हो, वो यहाँ पे आपको लोकेशन चूज करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए इंडिया हो रखा है, अगर मान लीजिए आप दिल्ली को चूज करना चाह रहे हो तो यहाँ पे दिल्ली आपने टाइप किया और ये देखिए मैंने दिल्ली यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, इंडिया को मैंने हटा दिया। ठीक है, तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हो, लोकेशन सबसे पहले सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद एज आ गया। अब एज आपको चूज करनी है अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज के अकॉर्डिंग कि कितने एज के लोगों को आप टारगेट करना चाह रहे हैं, किन एज के लोगों को आप अपना एडवर्टीजमेंट या प्रोडक्ट सेल करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए जैसे 20 हो गया, अब 20 से लेके मान लीजिए मेरा कोई प्रोडक्ट ऐसा है जो सिर्फ 40 तक के लोग ही परचेज करेंगे, तो ये ठीक है, मैंने 40 कर दिया। उसके बाद जेंडर आ रहा है, तो जेंडर भैया आपको मेल या फीमेल अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज के अकॉर्डिंग चूज करना है, और यहाँ पर लैंग्वेज भी आपको अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज के अकॉर्डिंग चूज करनी है। फाइनली आपको सेव बटन पे क्लिक करना है और इस ऑडियंस को आप सेव कर सकते हैं। तो ऐसे बड़ी आसानी से आप अपनी ऑडियंस को क्रिएट कर सकते हो। बहुत ही बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, अगर आपको सिंपली सब कुछ समझ में आता है तो आप इजीली क्रिएट कर सकते हो आपके बिजनेस के बारे में, अगर आपको नॉलेज है तो। ओके, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है आपका प्लेसमेंट। प्लेसमेंट का मतलब होता है कि आप अपना ऐड फेसबुक के अंदर, इंस्टाग्राम के अंदर कहां कहां दिखाना चाहते हैं। तो यहां पे देखिए मान लीजिए मैनुअल प्लेसमेंट हम करते हैं। मैनुअल प्लेसमेंट के करने के बाद देखिए यहां पे आपको डिवाइसेस और यहां पे प्लेटफॉर्म का ऑप्शन दिखेगा। अब जैसे प्लेटफॉर्म में फेसबुक हो गया, ऑडियंस नेटवर्क हो गया, इंस्टाग्राम हो गया। तो मैं क्या करूंगा, नीचे स्क्रॉल डाउन करूंगा और जैसे स्टोरी से हटा लेता हूं, स्टोरी से हटा लिया मैंने, सर्च रिजल्ट में रहने देता हूं, ऐप्स और साइट से हटा लेता हूं। अब यहां पे अगर मेरा ऐड दिखेगा तो मेरा ऐड में स्पेंडिंग भी कम होगी और यहां से मेरे को रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा। तो इस प्रकार से आप प्लेसमेंट चूज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, आपको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप सही तरीके से प्लेसमेंट को चूज करोगे। नेक्स्ट स्टेप है आपका ऑप्टिमाइजेशन एंड डिलीवरी। तो इसमें हम क्या जनरेट कर रहे हैं, लीड्स। कॉस्ट पर रिजल्ट अभी हमने नहीं लगाया क्योंकि हमने यहाँ पे हाईएस्ट वॉल्यूम को सेलेक्ट किया है। उसके बाद अब आपको करना है क्या, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और आपका ऐड ग्रुप भी बन के रेडी हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे यहां तक आपको कोई डाउट है भैया तो प्लीज आप कमेंट करिएगा, अच्छा लग रहा है वीडियो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। और अगर आपको अभी भी कंफ्यूजन है या फिर आप फेसबुक मार्केटिंग को कंप्लीट तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप वेट मत करिए। अगर आप हमारे साथ फेसबुक मार्केटिंग को सीखना चाहते हैं, मेरे को पिछले छह साल का एक्सपीरियंस है फेसबुक मार्केटिंग में, डिजिटल मार्केटिंग में मैं लास्ट सिक्स ईयर से हूं, मेरा खुद का कंपनी है, इंस्टीट्यूट है, हम ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं हमारे बच्चों को।
तो अगर आप फेसबुक मार्केटिंग सीखना चाहते हो तो हमारा कोर्स आप परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल गया है, या फिर हमारी टीम को कॉल करके भी आप उनको बोल सकते हो कि मुझे आपका कोर्स चाहिए, आप रजिस्ट्रेशन कर लो, कोर्स हमारी टीम आपके लिए ऑटोमेटिकली अप्लाई कर देगी, आप उसको वॉच कर सकते हो और सीख सकते हो। ठीक है, अब देखिए यहां पे आपका नेक्स्ट स्टेप रह गया है और यह है आपका ऐड। तो ऐड कैसे बनता है, जो आप दिखाएंगे लोगों को, जो लोगों के सामने आएगा उसको बोलते हैं ऐड। अभी तक तो आपने सिर्फ बेसिक सेटिंग्स और ऐड कैंपेन ग्रुप को सेटअप किया है, जिसमें फेसबुक की जो रिक्वायरमेंट है उनको आपने कंप्लीट किया है, लेकिन जो रियल में लोगों के सामने जाने वाला है उसको बोलते हैं ऐड। तो वो कैसे बनाएंगे वो जानकारी आप ले लीजिए। अब देखिए इसमें आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आइडेंटिटी। तो आइडेंटिटी में आप वो पेज सेलेक्ट करेंगे जिस पेज के थ्रू आप एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, जो आपकी कंपनी का Facebook Page है, ऑफिशियल पेज जिसको आप बोल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इंस्टाग्राम अकाउंट, तो जो आपकी कंपनी का अकाउंट है जिसके Instagram को आप मैनेज करते हैं, उस पर आप डेली पोस्टिंग वगैरह या फिर रील्स वगैरह पोस्ट करते हैं अपने बिजनेस और प्रोडक्ट से रिलेटेड, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट है भैया आपका फॉर्मेट। तो फॉर्मेट में देखिए आपको ये सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आप एडवर्टीजमेंट जो कर रहे हैं ना वो किस प्रकार की आप करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए फॉर्मेट में सिंगल इमेज और वीडियो सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे क्राउजल चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं सिंगल इमेज और वीडियो चूज करूंगा क्योंकि अभी तो मैं सिर्फ एक इमेज को यहाँ पे प्रमोट करूंगा जो मेरे पास ग्राफिक्स बनी हुई होगी। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करिए, मीडिया का ऑप्शन आ रहा है, तो मीडिया के अंदर ऐड मीडिया पे क्लिक करिए, ऐड इमेज पे क्लिक कर दीजिए। और अगर आपके पास यहाँ पे ऑलरेडी हो रखी है इमेजेस अपलोड तो उनको यूज कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करके आप बहुत ही आसानी से किसी भी इमेज को अपलोड करके उसको आप ऐड में दिखा सकते हैं। ठीक है, तो देखिए मेरे पास कुछ इमेजेस हैं जो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है। जैसे मान लीजिए ये इमेज मैं सेलेक्ट कर लेता हूं और इस इमेज को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके इस इमेज को ही मैं यहाँ पे प्रमोट कर लेता हूं। तो देखिए मैंने इसको ऊपर क्लिक किया और यहाँ पे देखिए इंस्ट्रीम में इस प्रकार से दिखेगी और ओरिजिनल मेरी सर्च रिजल्ट में ऐसे दिखेगी। नेक्स्ट बटन पे मैं क्लिक कर लेता हूं, मैं इसको कुछ भी नहीं करूंगा, ऑप्टिमाइजेशन वगैरह मैं स्किप कर दूंगा और इसको मैं सिंपली डन बटन पे क्लिक कर दूंगा। आप जैसे जैसे देखिए दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा एडवर्टीजमेंट इस प्रकार से दिखने वाला है, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, अब आपको देखिए यहां पे और चीजें क्या करनी है, जैसे प्राइमरी टेक्स्ट हो गया, हेडलाइन हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, कॉल टू एक्शन बटन हो गया। तो ये कैसे करना है, जैसे प्राइमरी टेक्स्ट में हो गया if you want to make a website for your business today we have a offer for you, get 90% discount on websites, call and book now करके ऐसे कुछ आपको टेक्स्ट लिखना है। उसके बाद यहाँ पे headline, book your website for business, ऐसे कुछ करके आपको जो है हेडलाइन लिखनी है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है। अगर आपके पास डिस्क्रिप्शन है तो ठीक है, अदरवाइज कोई इशू नहीं है। आप यहाँ पे इसको भी कॉपी पेस्ट कर सकते हो और सेम आप डिस्क्रिप्शन यहाँ पे यूज कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अब आपको नेक्स्ट बटन है यहाँ पे कॉल टू एक्शन बटन, तो साइन अप का ऑप्शन दिख रहा है आपके पास, यहाँ पे बुक नाउ का ऑप्शन दिख रहा है। तो हमने यहाँ पे मेटा में लिखा था बुक नाउ, तो हम यहाँ पे बुक नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। और अब यहाँ पे देखिए हमें एक फॉर्म क्रिएट करना पड़ेगा क्योंकि हमने इंस्टेंट फॉर्म वाला यहाँ पे लीड जनरेशन कैंपेन बनाया। तो हम कैसे क्रिएट करेंगे, क्रिएट फॉर्म के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे फॉर्म फॉर्म नेम दे सकते हो। जैसे वेबसाइट के लिए हम जनरेट कर रहे हैं ना लीड्स, तो वेबसाइट लीड्स कुछ करके आप यहाँ पे फॉर्म नेम दे सकते हो। यहाँ पे आपको रखना है मोर वॉल्यूम, इंट्रो के अंदर आप यहाँ पे डाल सकते हो, जैसे <coughs> सॉरी इंट्रो के अंदर यहाँ पे डाल सकते हो बुक योर वेबसाइट करके, बुक योर वेबसाइट करके आप डाल सकते हो। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करिए, सॉरी नीचे आप स्क्रॉल डाउन करिए, ऐसे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। एंड यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आप आ, जो सेम चीज आपने कॉपी करी थी वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि आपको क्या-क्या सवाल आ, लोगों से पूछना है, तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी नीचे सवाल आ रहे हैं, your details is safe and secure, ऐसे कुछ करके आप यहाँ पे डाल सकते हो डिस्क्रिप्शन में। अब यहाँ पे आप लोगों से क्या-क्या पूछेंगे वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हो, जैसे फुल नेम हो गया, ईमेल हो गया, और यहाँ पे आप फोन नंबर पूछ सकते हो। ये देखिए फोन नंबर हो गया, बस इतना सा आप डेटा ले सकते हो उनसे। उसके बाद प्राइवेसी पॉलिसी, तो प्राइवेसी पॉलिसी में आपको यहाँ पे लिंक डालना पड़ेगा पेज का। तो यहाँ पे देखिए मैं अपने पेज पे आता हूँ वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस पे, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं आता हूँ वापस से, ये ठीक है मैंने इसको पेस्ट कर दिया, इसको भी मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे देखिए मैं लिंक के अंदर भी इसको पेस्ट करके मैं पब्लिश बटन पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, इस प्रकार से आप अपना फॉर्म इजीली क्रिएट कर सकते हैं। अब इस फॉर्म के अंदर आपको लीड्स मिलना स्टार्ट हो जाएगी और ये लीड्स आप यहाँ से डेली डाउनलोड कर सकते हो आपके एड कैंपेन से। तो फॉर्म बनाना आई थिंक आपको आ गया होगा। नेक्स्ट बटन पे नेक्स्ट आपको चलना है और यहाँ पे एक बार आप देख लीजिए कि आपका फॉर्म कैसे दिख रहा है और एडवर्टीजमेंट कैसा दिख रहा है। इस प्रकार से आपका एडवर्टीजमेंट दिखेगा। फाइनली आपको पब्लिश बटन पे क्लिक करना है और जैसे पब्लिश बटन पे क्लिक करोगे कैंपेन आपका देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली पब्लिश हो जाएगा।
ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप बड़ी आसानी से फेसबुक के ऊपर अपनी एड कैंपेन्स को क्रिएट कर सकते हैं सही तरीके से, और उसके बाद आप लीड्स को जनरेट कर सकते हो, सेल्स को जनरेट कर सकते हो और आप यहाँ पे अपने बिजनेस को आसानी से ग्रो कर सकते हो। देखिए यहाँ तक भैया आपको कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट करिएगा, अच्छा लग रहा है तो लाइक करिएगा। मैं बस आपसे एक छोटा सा सपोर्ट चाहता हूँ, आप लाइक करिए इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं इसके ऊपर और भी आपके लिए वीडियोस अपलोड करूंगा, तो आप उनको देख सकते हैं और बहुत सारा नॉलेज आप फ्री में ले सकते हैं, अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप कैंपेन्स को इजीली बना सकते हैं। अब इसमें देखिए और भी कई प्रकार के कैंपेन्स होते हैं फेसबुक में, आप कई प्रकार से मार्केटिंग कर सकते हैं। अगर आपको वो सारी चीजें सीखनी है तो डिस्क्रिप्शन में कोर्स का लिंक मैंने आपको दे दिया है। अगर आप एक बिजनेसमैन है, आप एक स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है, फेसबुक मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, फेसबुक मार्केटिंग सीख के पैसा कमाना चाहते हैं, तो बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, आप जा सकते हो, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, उसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, आज ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और कोर्स को परचेज करके कंप्लीट इसको आप आसानी से सीख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको टीम का नंबर भी दे रखा है, उनको भी कॉल करके आप कोर्स को परचेज कर सकते हो, या फिर आपका कोई बिजनेस है तो आप उसकी सर्विस भी ले सकते हो। अब हमारा फाइनल स्टेप रह गया दोस्तों, और वो है बिलिंग का, पेमेंट कैसे आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो देखिए फाइनल स्टेप में आपको जाना है यहाँ पे, और देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा बिलिंग का। ऑल टूल्स पे क्लिक करने के बाद बिलिंग ऑप्शंस पे आप जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे भैया आपको पेमेंट मेथड ऐड करना है, और उसके बाद देखिए पेमेंट सेटिंग में जाएंगे तो आप यहाँ पे अपना पेमेंट मेथड ऐड कर सकते हैं, जिसमें आप क्रेडिट कार्ड, वीजा कार्ड या फिर आपके पास फोन पे, पेटीएम वगैरह जो भी है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और उसके बाद ऐड फंड पे क्लिक करके आप यहाँ पे अमाउंट ऐड कर दीजिएगा, और अमाउंट अगर ऐड कर देंगे तो ये देखिए यहाँ पे आपका पैसा ऐड हो जाएगा। जैसे ही पैसा ऐड होगा नेक्स्ट 24 से 48 आवर्स में आपका फेसबुक कैंपेन इजीली रन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से तीन स्टेप में आप अपना प्रॉपर एक कंप्लीट फेसबुक एड कैंपेन बना सकते हैं और अपने बिजनेस को प्रमोट करके अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज का कंप्लीट वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट में बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपको अगर दोस्तों अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए कोर्स सीखना है या फिर आपको सर्विस लेनी है तो आप हमारी टीम को कॉल भी कर सकते हैं। हमारी टीम से कोर्स की और सर्विसेज की कंप्लीट जानकारी लेके हमारे साथ आप काम करना स्टार्ट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।